नमस्कार दोस्तों, मेरी वीडियो में आप सबका स्वागत है। काफ़ी दिनों से हम वेट कर रहे थे कि vikram vedha कब आएगी, उसका ट्रेलर कब आएगा, टीज़र कब रिलीज़ होगा। फाइनली उसका टीज़र रिलीज़ हो चुका है, लेकिन इस मूवी से भी पहले एक मूवी आ चुकी है जिसका नाम भी vikram vedha था। 2017 तमिल इंडस्ट्री में रिलीज़ हुई vikram vedha ओरिजिनल कंटेंट, जिसके बारे में आप सबको शायद नहीं पता होगा। मैं बता दूं, 2017 में रिलीज़ हुई थी, जिसको देखकर लोग सस्पेंस, थ्रिलर और लोगों के रोंगटे खड़े हो गए थे उस मूवी को देखकर। हमें पहली बार एहसास हुआ था सस्पेंस किते किसे कहते हैं और थ्रिलर किसे कहते हैं। पहली बार एक अलग फील हुआ था। इसी को देखकर बॉलीवुड ने इसका रीमेक बनाया है, जिसका नाम भी चेंज नहीं किया है। उसी को मद्देनजर रखते हुए बॉलीवुड ने vikram vedha बना दी है। इस मूवी को किस तरीके से लोग देख रहे हैं, और मैंने जब ट्रेलर, जब इसका टीजर देखा तो मुझे क्या लगा, इस मूवी को आगे चल के क्या रिव्यू मिलने वाला है या किस बेस पे रहने वाली है, मैं आपको बताता हूँ। इसमें जो hrithik roshan की लुक आई है सामने, वो काफ़ी अट्रैक्टिव है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है, एक अलग लुक लग रहा है। आग लगा दिया यार, आग लगा दिए। जो भी hrithik roshan के फैन है, जैसे कि मैं भी hrithik roshan का फैन हूँ, उनके लिए तो बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया खुशखबरी है। लेकिन जो बेचारे saif ali khan के जो फैन है ना, उनके लिए एक बैड न्यूज़ है। इस टीजर में saif ali khan ने कुछ बोला नहीं है यार, साइलेंट मोड पे चढ़ गए, एक भी डायलॉग नहीं दिखाया saif ali khan का यार, दिखाना चाहिए था। ऐसा लग रहा है कि saif ali khan का ना इसमें कोई ज़्यादा रोल नहीं है, अगर होगा भी ना तो saif ali khan को बहुत मेहनत करने की ज़रूरत है। हम्म, ढाई किलो का हाथ। दूसरी चीज़, इस जो मूवी आई है ना, इस मूवी में ना ज़्यादा एक्शन, मार धाड़, एकदम गैंगस्टर वाली स्टोरी है। ऐसा लग रहा है कि इस मूवी में ना मतलब किसी रियल लाइफ के गैंगस्टर की स्टोरी उठाकर hrithik roshan में चेप देना चाहते हैं और बनाएंगे ये मूवीज धाकड़, और इसमें ज़्यादा मार धाड़ ही है। और जो पहली मूवी थी, जो रियल कंटेंट था तमिल मूवी का, उसमें ज़्यादातर स्टोरी मारधाड़ वाली नहीं थी, उसमें ज़्यादा गेम था दिमाग का, दिमाग की मूवी थी ज़्यादातर, उसमें सस्पेंस बहुत ज़्यादा था। इस मूवी में ऐसे लग रहा है कि मारधाड़ बहुत ज़्यादा है, सस्पेंस थोड़ा कम है, लेकिन लोगों को मारधाड़ पसंद आती है सस्पेंस के साथ साथ। अगर सस्पेंस कम है तो मारधाड़ लोगों को पसंद आ सकती है। लेकिन इस मूवी में एक चीज़ और है, मूवी की जो शूटिंग है वो यूपी इन लखनऊ में की गई है, और जो साउथ की मूवी थी उसकी मूवी साउथ में की गई है। इससे पता चलता है कि ये काफ़ी मार धाड़ गैंगस्टर वाली मूवी रहने वाली है, क्योंकि यूपी में वही सब चलता है। दूसरी चीज़, अगर ये मूवी हिट जाती है, जनता का प्यार इसको मिलता है, तो इसका सेकंड पार्ट भी बन सकता है। बहुत ही बढ़िया न्यूज़ है आपके लिए, मैं बता रहा हूँ, इसका सेकंड पार्ट भी बन सकता है। और सेकंड पार्ट में जो नज़र आने वाले हैं, इनके सामने होंगे साउथ के vikram vedha और ये बॉलीवुड के hrithik roshan वैद्य। आमने सामने दोनों लड़ाई करेंगे, सस्पेंस वाली स्टोरी होगी। क्या स्टोरी होगी इस मूवी के हिट होने के बाद ही पता चलेगा। अगर ये मूवी हिट नहीं होती है, जनता का प्यार नहीं मिलता है, तो इसका बनना कोई तय नहीं है, तो मुश्किल ही है। तो दोस्तों इस वीडियो के ज़रिए आपको जो भी क्वेश्चन कमेंट में पूछना हो मेरे से पूछ सकते हो, मैं उसका आंसर देने के लिए रेडी हूँ। धन्यवाद।